Sony TV में new YouTube update आया है जिसमें YouTube watching के लिए 3 options है YouTube account, YouTube kids जो कि especially बच्चों के लिए है और आपको अगर account एड नहीं करना है तो as a guest open कर लीजिए और उसमें भी signing करने के लिए QR code scan का option आ गया है Because इस TV के remote में voice command का option नहीं है So scan करके Google account को एड करना ज्यादा easy है अब YouTube exit करने के time भी ambient display का option आ जाता है और इसे click करने पर must must poster और ambient video आ जाते है और हाँ इन में भी air आता है अब बात करते हैं इसको update कैसे करें तो इसके remote में home button को press करके setting में आ जाएंगे और यहां customer support के option में जाकर software update को click करेंगे इसमें USB और network option आता है तो हम network option के जरीए इसे update करेंगे और network option के लिए TV में internet connect होना चाहिए जिससे के update डाउनलोड होका TV update हो जाए अपडेट से और क्या चंजस है उससे जानने के लिए comment कीजिए वीडियो informative लगा हो तो वीडियो को like और share कीजिए एंड टीवी से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर लिजे